फाइबर फूड खाने के फायदे फाइबर युक ताहार का सेवन करने से मल त्याग की प्रक्रिया को नियमित रखने में तो मदद मिलती है इसके अलावा ये पेट संबंधी समस्या, मोटापा, कबज, बवासीर वहिदे रोगों के खत्रे को भी कम करता है इसके अलावा फाइबर, बलड शुगर का स्तर संतुलित रखता है इसलिए ये डाइबिटीज के मरीजों के लिए भी बहुत मददगार साबित होता है आगे फाइबर फूड के फायदे विस्तार से त्वचा के लिए फाइबर फूड के फायदे संतुलित आहार में भरपूर मात्रा में विटमिन सी जैसे एंटियोक्सिडेंट होते है ये प्रोटीन कोलेजन बनने में सहायक होते हैं और इसके कारण ही त्वचा में लोचाती है अच्छी मात्रा में फाइबर खाने से शरीर में कोलेजन के निर्मान के लिए जरूरी पोशक तत्वों के अवशोशन की अवधी बढ़ जाती है जिससे त्वचा अधिक समय तक जवान रहती है और चेहरे पर जुर्या भी कम दिखाई देती है वहीं फाइबर से शरीर की वसा कम होती और विशेले तत्व बाहर हो जाते हैं जिससे शरीर स्वस्थ वचेहरे को कील महासे से निजात मिलती है बालों के लिए फाइदे मन फाइबर फूड पर्याप्त मात्रा में फाइबर के सेवन से पाचन क्रिया वह प्रोटीन के अफशोशन की क्रिया ठीक होती है प्रोटीन का अफशोशन ठीक होने से बालों में मजबूती आती है वह बालों का गिरना भी कम हो जाता है Fiber मेलेनिन के उत्पादन में सहायक होता है मेलेनिन बालों के रंग के لिए जिम्मेदार माना जाता है इसके औक्सिडेटिव तनाव शरीर में होने वाला असंतुलन के कारण बालों को सफेद होने में लंबा समय लगता है मेलेनिन मुख्य रूप से मचली और समुदरी भोजन में मौजूद प्रोटीन से मिलता है 3. फाइबर फूड खाने के फाइदे पेट के लिए फाइबर का मुख्य काम भोजन को पचाना है फाइबर के सेवन से कब्जव इससे होने वाली कई अन्य बीमारियों से निजात मिल सकती है आहार में फाइबर लेने से इरिटेबल बाउल सिंड्रोम विकार भी दूर होता है 4. फाइबर खाने के फाइदे कॉलेस्ट्रॉल में घुलनशी फाइबर वाले खाद्य पदात जैसे जो सेम और दाले कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करते हैं 5. कैंसर के जोखिम में फाइबर फूड के फाइदे 6. मेडिकल विशेशग्यों के अनुसार रेशेदार भोजन के सेवन से कोलन कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर और दिमवरंथी के कैंसर के खिलाफ रक्षा होती है इन निशकर्षों की पुष्टी के लिए शोध अभी भी चल रहे है 6. फाइबर फूड के फाइदे मधुमेह में फाइबर के सेवन से शरीर में शरकरा कस्तर सामान्य होता है जिससे मधुमेह के रोग में मदद मिलती है 7. वजन नियंतरन में हाई फाइबर फूड खाने के फाइदे फाइबर वजन कम करने में भी मदद करता है अधिकतर खादे अदार्थ जिनमें फाइबर ज्यादा मात्रा में होता है, उनमें कम कैलोरी होती है, वसा और कॉलेस्टरॉल का स्तर भी बहुत कम होता है घुलनशीर फाइबर आपके पेट में तरल रूप में बदल जाता है, जो भोजन को लंबे समय तक पेट में रखता है, इससे आपकी पाचन क्रिया धीमी होती है और इससे आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगती है, इस तर ऐसे आप कम खाना खाते हैं और ऐसे आप अपन की समस्या को रोपता है फाइबर के सेवन से हमारे शरीर के विशाक्त पदार्पमल के माध्यम से आसानी से बाहर निकाल जाते है महिलाओं को आमतोर पर देनिक आधार पर 25-30 ग्राम फाइबर की आवश्यक्ता होती है और पुरुशों को प्रते दिन 30-40 ग्राम फाइबर के सेवन की आवश्यक्ता होती है फाइबर के नुकसान किसी भी चीज की अधिकता शरीर को समस्या दे सकती है शरीर को स्वस्थ रखने के लिए एक स्वस्थ व्यक्ति को दिन में करीब 40 ग्राम फाइबर का सेवन करना चाहिए अगर आप एक दिन में करीब 60 ग्राम फाइबर का सेवन करते हैं तो इसका नुकसान भी हो सकता है Fiber Foods के सेवन से कबज की समस्या ठीक होती है लेकिन यदि इसे अधिक मात्रा में लिया जाए तो ये कबज और पेट में जलन की समस्या पैदा कर हो सकता है अगर आहार में Fiber का सेवन कर रहे हैं तो परियाप मात्रा में पानी अवर्शे पिए क्योंकि पानी पीने से कबज की समस्या काफी कम हो जाती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन डबाएं ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो से अपडेद रहें धन्यवाद, शुब कामनाए और अलविदा